कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे से होंगे और मैं भी बिल्कुल अच्छे से हूँ। तो चलिए आज का जो craft है हम बनाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे अब दीपावली आने वाली है तो दियों की हमें याद आ चुकी है। तो ये मैंने पुराने दिए जो रखे हुए थे पिछले साल के, वो यहाँ पे निकाल लिए हैं। ये कुछ आप देख रहे हैं, पिछले साल भी कुछ किया होगा तो तब का ये कलर इसमें लगा हुआ था। तो आज देखिए बहुत ही प्यारे प्यारे से हम craft यहाँ पर बना करके रेडी करेंगे और वो भी बिल्कुल ये मानिए कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट ही है, जबकि इसमें मेन जो प्रोसेस में हमें चाहिए होगा वो हमारे होंगे दिए, और दिए जो हैं हमारे पास ये पुराने से ऑलरेडी रखे हुए हैं, तो इन्हीं से हम बहुत ही प्यारा सा कैंडल
कैंडल स्टैंड व diya stand बना करके रेडी करेंगे। तो उससे पहले करना क्या होगा कि जैसे पुराने दिए हैं तो ये चिकने बहुत ज़्यादा हो रखे हैं तो इनमें कलर वगैरह अच्छे से नहीं होगा। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि इनको हम अच्छे से साफ़ कर लें। तो साफ़ करने के लिए हमने क्या लिया है, यहाँ पे लिया है गर्म पानी, और गर्म पानी में इसको कुछ देर के लिए डबो करके रख देंगे। तो ये देखिए इस टाइप से इसको हिला भी देंगे साथ साथ में, और थोड़ी देर में आप देखेंगे इनकी जो चिकनाहट है वो लगभग गायब हो चुकी होगी। और उसके बाद में इनको हम थोड़ी देर के लिए धूप में या फिर छाँव में जहाँ भी आपको जगह मिले वहाँ पे इनको सुखा देंगे। और सुखाने के बाद में हम आगे की प्रोसेस की तरफ चलेंगे, क्योंकि
क्योंकि ये हमारे पुराने दिए हैं इसलिए हमने इसको धोना ज़रूरी था ताकि इनकी चिकनाहट निकल जाए। अगर आप नए दिए यूज़ कर रहे हैं तो आपके अपने तरीके से आप ले सकते हैं, लेकिन हाँ नए दिए भी अगर आप ले रहे हैं तो मैं आपको बता देती हूँ कि नए हो दिए या फिर पुराने हो दिए, उनको पानी में भिगोना बहुत ही ज़रूरी होता है ताकि जब आप कलर करें तो वो कम से कम कलर में रेडी हो जाएँ। अगर आप बिना पानी में डबोए उन पे कलर करेंगे तो वो ज़्यादा कलर सोखेंगे, तो आप भी ध्यान रखें। नए भी अगर आपके पास दिए हैं तो आप ठंडे पानी में उनको थोड़ी देर के लिए डबो करके रख दिए और बाद में सुखाने के बाद में ही उन पे कलर कीजिएगा। अभी हमें क्या चाहिए होगा, एक पुराने वाली सीढ़ी, कोई भी सीढ़ी हो जो पुरानी हो आपकी वो आप ले लीजिएगा। और उसके बाद देखिए इनको इस टाइप से सेट करके देख लीजिए कि आपको कितना दीपक लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मेरे को छः दीपक ये नीचे वाले स्टैंड के लिए चाहिए और एक हमें ऊपर के लिए भी चाहिए। तो जितने भी आपको चाहिए आप पहले से जैसा भी आपका स्टैंड है, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास भी सीढ़ी हो, आपके पास सीढ़ी नहीं है तो आप कोई दूसरा भी कोई जैसे प्लास्टिक के ढक्कन वगैरह आते हैं ना, वो भी आप यहाँ पे यूज में ले सकते हैं, या फिर
यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं कोई भी कार्डबोर्ड
जो कि आप गोल कटिंग कर लीजिएगा और शेप भी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं उसकी, बड़ी या छोटी। तो देखिए मैं यहाँ पे सीढ़ी पे ही बना करके रेडी कर रही हूँ, जो कि मेरे ख्याल से एकदम परफेक्ट बन करके रेडी हुआ है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं और इसको चिपका देंगे अच्छे से। ये देखिए हॉट ग्लू गन से मैं इसको चिपका रही हूँ ताकि हमारा जो काम है वो फटाफट से हो जाए। और उसके बाद इसमें हमें कलर करना होगा। और हाँ गाइस, जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, उन सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में दिख रहे बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनको पता है कि आपको एक ही चैनल पे मिल जाते हैं बहुत सारी हर टाइप की वीडियो, जो भी हमारे फेस्टिवल के अकॉर्डिंग हर टाइप की वीडियो आपको मिलती रहती हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। और देखिए अब आ जाती है बारी इनमें कलर करने की। कलर आप अपने पसंद का कोई भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे ये येलो वाला कलर ले रही हूँ।
तो चलिए सबसे पहले इसको पेंट कर लेते और ये देखिए मैंने पहले इनको चिपका लिया है और बाद में मैं इन पे कलर कर रही हूँ। आप चाहें तो इनको सिंगल सिंगल पे कलर करने के बाद में भी इनको चिपका सकते हैं, लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि जैसे छोटे छोटे जो भी पेंट करते हैं ना हम कभी किसी भी चीज़ पे, तो वो बहुत ज़्यादा हमें दिक्कत देती है, यानी कि थोड़ा टाइम लेती है। तो इसलिए मैंने इसको पहले ही चिपका दिया था और मेरे ख्याल से अभी ये फटाफट ये हो रहा है क्योंकि इसको हमें दीपक को हाथ लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है, क्योंकि हम नीचे वाले स्टैंड को पकड़े जा रहे हैं और इसको चारों तरफ से अच्छे से कलर कर पा रहे हैं। ये देखिए नीचे की सीढ़ी पे भी अगर कलर लग जाता है तो कोई बात नहीं, क्योंकि उसको भी हमें कलर ही करना है लास्ट में। तो देखिए अच्छे से घुमाते हुए इसको पेंट कर लेंगे ताकि कहीं से भी हमारा ये स्पेस खाली ना रह जाए, दूसरा कलर ना दिखाई दे। अभी देखिए हमारी ये अच्छे से कलरफुल हो चुकी है। बीच वाले जो आपको दिख रहा होगा वाइट, इसको करना कोई ज़रूरी नहीं है क्योंकि बीच में भी हम दूसरा दिया रख रहे हैं। तो देखिए इनको थोड़ा सा और डेकोर कर लेते हैं, बिल्कुल सिंपल तरीके से ही आज हम इसको करने वाले हैं। आप चाहें तो कुछ अच्छा सा और भी बना सकते हैं, मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रही हूँ ताकि हर कोई इसको बना सके। अभी येलो पे जो भी आपको लगता है जचने वाला कलर, आपके पास दूसरा कलर है तो उस हिसाब से आप देख लीजिए, जो भी आपको जचे वो कलर आप ले लीजिए। तो ये देखिए मैंने ब्लू और रेड का कॉम्बिनेशन यहाँ पे लिया है। इसको हम ईयरबड की हेल्प से डॉट डॉट कर रहे हैं, एक एक बीच में कर देंगे और ऊपर के जो किनारे थे उन पे भी हमने थोड़ा थोड़ा स्पेस छोड़ते हुए कर दिया है। अब ये देखिए नीचे वाले में चारों तरफ इसके रेड कलर का हम छोटे छोटे डॉट कर देंगे और बिल्कुल सिंपल तरीके से और बहुत ही प्यारा सा ये हमारा बन करके रेडी हुआ था डिजाइन। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो बिल्कुल सेम वाला यही प्रोसेस कर सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही प्यारा लग रहा था और फटाफट हो गया था ये। तो ये देखिए ये हमारे जो दिए थे वो रेडी हो चुके हैं। पांच दिए यहाँ पे मैंने लिए हैं, एक सिक्स वाला ऊपर लगेगा, यानी टोटल हमें छः दिए चाहिए थे इसके लिए। अभी देखिए सीढ़ी में जो थोड़ा सा लग रहा है ना अजीब सा, तो इसमें भी हम थोड़ा कलर कर देते हैं। यहाँ पे दो दो डॉट मैंने रेड कलर के किए हैं और लास्ट में हम एक एक ब्लू का कर देंगे। तो इस टाइप से ये हमारा परफेक्ट पूरा रेडी हो चुका है। अभी बारी आ जाती है ऊपर वाले की, तो ऊपर वाले में आप चाहें तो सेम वाला कलर भी डिजाइन भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे दूसरा कलर किया है, मैं आपको दिखा देती हूँ। आप चाहें तो ये वाला कलर कर सकते हैं इसमें, और चाहें तो आप दूसरा कोई भी आपके स्टाइल से इसको कलर करके डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये देखिए ये आ गया है हमारा अगला दिया, जिसको नीचे से कलर करना मैं भूल गई थी, उसको अभी कलर कर देते हैं येलो से मैच करते हुए। अंदर की साइड का जो है वो मैंने रेड कलर किया था इसको बेस के अकॉर्डिंग, और ग्रीन से इसकी लाइनिंग करके इसको फ्लावर का डिजाइन दिया था। और ये देखिए इस टाइप से ये हमारा बन करके रेडी हो जाता है पूरा।
ये मम्मी
और अब इसमें करना क्या है कि हमें स्टैंड की ज़रूरत है। स्टैंड आप कोई भी आपके अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो भी आपको लगे कि इसके साथ कौन सा स्टैंड सही लगेगा वो स्टैंड आप ले सकते हैं।
थोड़ी शर्म कर लेते हैं।
और बिना स्टैंड के भी अगर इसको रखेंगे तो ये भी हमारा परफेक्ट है। अब आप चाहें तो इसमें दिए जला सकते हैं घी या तेल डाल करके, और चाहें तो इसे कैंडल स्टैंड के रूप में भी यूज में ले सकते हैं।
ये मम्मी निकाल रहे हो या फिर डाल रहे हो आप?
तो चलिए ऊपर वाले को चिपकाने के लिए हमने यहाँ पे हॉट ग्लू गन का यूज किया है दोबारा से।
मेरे को ये बताओ।
हॉट ग्लू गन से एकदम फटाफट से हो जाता है, वेट नहीं करना पड़ता है हमें, रखते ही चीज़ें इस पर सेट हो जाती हैं। तो ये देखिए हमारा ये सेट हो चुका है। तो ये I hope आपको पसंद आया होगा आइडिया। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।
और आगे आने वाले समय में भी आपको बहुत सारे दिए से रिलेटेड वीडियोज़ मिलने वाले हैं, क्योंकि दीपावली आ रही है तो उससे रिलेटेड क्लीनिंग से रिलेटेड भी हमारे टिप एंड ट्रिक आपको मिलते रहते हैं।
आपके हाथ कैसे पक्के हो?
और ये देखिए इस टाइप से diya stand हमारा बन करके रेडी हो गया है और बहुत ही प्यारा सा और फटाफट बन करके रेडी हो गया था। और बाहर से ही इसमें हमें कोई भी चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। पुराने दिए का हमने यूज़ किया था और कलर भी जो हमारे घर पे पड़े रहते हैं वो वाले ही हमने यूज़ किए थे। आप चाहें तो इस पर कोई दूसरे कलर भी कर सकते हैं। और इस टाइप से ये हमारा स्टैंड बन करके हो जाता है रेडी। ये मैंने पिछली बार का बनाया हुआ diya stand था, इसी को यूज़ किया है। आप चाहें तो दूसरा कोई स्टैंड इसके लिए ले सकते हैं।
और अगर आपको स्टैंड नहीं
हैं?
लगाना है तो आप वैसे भी इसको रख सकते हैं, ये अपने आप में परफेक्ट है। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इस टाइप से है ये। अगर वीडियो में आप बने रहते हैं तो आगे आने वाले समय में आपको बहुत सारे स्टैंड मिलने वाले हैं और बहुत सारे दिए के डिजाइन भी आपको मिलने वाले हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब my.